भारत में नेट का क्रेश सबसे ज़ादा है, डेटा का इस्तिमाल भी दुनिया भर में सबसे ज़ादा भारत में होता है इसी डेटा के दमपर रिलाइंस जियो टेलिकॉम का ताज पहनने के लिए तैयार है लेकिन ये डेटा केवल टाइम पास नहीं है, ये इंटरनेट यूजर्स केवल मुबाइल ग्रहक नहीं है ये शोचल मीडिया का फितूर सब के सरचर कर बेवजह नहीं बोलता है ये सब मिलकर हजारों करोड के उद्योग में तबदील होने का दम भर रहे है देश में इन बरते इंटरनेट यूजर्स के चलते देश की डिजिटल मीडिया इंडस्ट्री तेजी से बढ़ रही है फिकी ईवाई की रिपूट के मताबक उमीद है कि 2019 में डिजिटल मीडिया एंटर्टीनमेंट इंडस्ट्री को पीछे कर देगा 2021 तक ये कुल 35,147 करोड रुपए का कारुबार हो जाएगा 2018 में डिजिटल मीडिया का आकार 42% बढ़कर 16,549 करोड रुपए हो गया 2019 में इसकी वैल्यू 22,000 करोड रुपए होने का अनुमान है दरसल डिजिटल मीडिया इंडस्ट्री को नंबर वन ले जाने का दम रखते हैं भारत के इंटरनेट यूजर्स यहाँ पर चीन के बाग दुनिया के सबसे ज़दा 57 करोड इंटरनेट यूजर्स हैं भारत में इंटरनेट यूजर्स सालाना 13 फीसदी के दर से बढ़ रहे हैं रिपोर्ट के मुताबिक भारते यूजर्स अपने 30 फीसदी फोन टाइम को एंटर्टेन्मेंट पर खच करते हैं इस रिपोर्ट में डिजिटल दुनिया की भविश्य की तस्वीर का भी विस्तार से जिक्र किया गया है रिपोर्ट के मुताबिक 2021 तक देश में OTT यानि ओव दे टॉप वीडियो कंटेन्ट के लिए भुगतान करने वाले 3 से 3.5 करोड सब्सक्राइबर्स होंगे जबकि 60 से 70 लाक ऐसे ग्रहक होंगे जो आडियो कंटेन्ट के लिए भुगतान करेंगे रिपोर्ट के मुताबिक ट्राइ के नए निर्देशों के तहत OTT प्लाटफॉर्म्स को फायदा होगा क्योंकि टीवी के मुकाबले इन पर कंटेन्ट भी जादा होगा और कीमत भी कम होगी डिजिटल मीडिया इंडस्री जब दम लगा कर इस रफ्तार से दौड़ेगी तो फिर विग्यापन इंडस्री का आकार भी बढ़ना लास्बी है रिपूर्ट्स में कहा गया है कि 2018 में देश में विग्यापन मॉडल की वैल्यू 15,000 करोड रुपे आकी गई है जबकि सब्सक्रिप्शन वैल्यू केवल 1.3,000 करोड रुपे थी रिपूर्ट के मुताबिक 2021 तक उम्मीद है कि एड़िटाइजिंग मॉडल 29.6,000 करोड रुपे का होगा जबकि सब्सक्रिप्शन मॉडल 5.5,000 करोड रुपे का हो जाएगा अगले 5 साल में इंटरनेट पर कंटेंट देखने के समय में 3 से 3.5 गुना इजाफा हो सकता है इसके चलते कंटेंट भी टेजी से बढ़ेगा लेकिन विज्यापनों से होने वाली आमदनी में 2 गुना इजाफा ही होगा कुल मिलाकर देश का मीडिया और इंटर्टेन्मेंट सेक्टर 2017 से 13.4 फीसदी बढ़कर 2018 में 16.4,000 करोड रुपे का हो गया था 2021 में इसके 2.3,000,000 करोड रुपे हो जाने का अनुमान है अगले तीन साल में ऑनलाइन गेमिंग और डिजिटल मीडिया इस ग्रोथ को और रफ्तार देंगे हाला कि रिविन्यू बनानी के मामले में टीवी सबसे बड़ा सिग्मेंट बना रहेगा यानि रोजगार और देश की जीडिपी में जूश भरने के लिए डिजिटल इंडस्ट्री का तेजी से विस्तार हो रहा है